प्लास्टिक प्रोडक्ट सेक्टर में कामकाज करने वाली EPL शेय को ICICI Securities Brokerage Farm की तरफ से खरीदारी की सलाह देते हुए 30 प्रतिशत के रिटन के टार्गेट निवेशकों को दिये हैं EPL Limited जिससे SL Propact Limited कहा जाता है यह कंपनी प्लास्टिक पैकिंग मैटिरियल का निवेटी करने में एक प्रमुक कंपनी है जिसके तहत के लिए कंपनी विश्व में प्लास्टिक ट्यूब में एक लार्जेस्ट मैन्यूफैक्ट्र कंपनी है जिसके तहत कंपनी जर्मनी, रूस, चीन, मेक्सिको, USA जैसे देशों में अपनी माल की बिक्री करती है तो कंपणी के जो प्रोड़क्ट है वह हसल में ब्यूटी, कॉस्मेटिक, फॉर्मा, हेल्थक के क्षेत्र में इस्तेमाल किये जाते हैं। कंपणी की आर्थक स्थिती काफी मजबूत मानी जाएगी क्योंकि EPL शेय कंपणी का कुल मार्केट कैप 5983.093 करोड का है तो उसे पर कंपणी के उपर वर्तमान में 178 करोड का कर्ज है, साथ में कंपणी के प्रमोटर की होल्दिंग गिक्यावन दशमलव 5 एक प्रतिशत की दर्ज है तो 24.07 करोड की फ्री कैश भी कंपणी के पास मौजूद है EPL शेय कंपणी का पिछले 3 साल का प्रोफिट ग्रोथ 24.85 प्रतिशत का दर्ज है तो रिवेन्यू ग्रोथ 14.54 प्रतिशत का है, साथ में कंपणी ने पिछले एक साल में 17 प्रतिशत के ही रिटन ICICI Securities Brokerage Firm की तरफ से खरीदारी करने की सलाह देते हुए इसका जो टार्गेट प्राइस है वह 240 रुपे प्रतिश शेयर रखा गया है, जिसे निवेशकों को ये 30 प्रतिशत का रिटन प्राप्त करके दे सकता है Disclaimer, Equity News का विजन भारत में विट्टिय साक्षर्ता को बढ़ावा देना है हम जो सामगरी पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है हम से भी पंजीकृत विट्टिय सलाहकार नहीं है इसलिए हम कोई निवेश या विट्टिय सलाहकार से वाएं प्रदान नहीं करते हैं आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे कृपया अपने वित्तिय निवेश के लिए किसी से भी पंजी कृट वित्तिय सलाकार से परामर्ष लें